Hello students, I Rachna Sharma. I welcome you all my YouTube channel Sharma Study House. Today we are going to solve six uh, your common worksheet number 88 which is for 6th, 7th and 8th class. तो बच्चों आज हम आपकी वर्कशीट नंबर 88 सॉल्व करेंगे जो कि सिक्स टू एट्थ क्लास की आपकी एक जो सैटरडे को वर्कशीट आती है, आपकी किसी और सब्जेक्ट की वर्कशीट नहीं आती है ना, ये आपकी कॉमन वर्कशीट है जो 28 November की आपकी वर्कशीट है, इसको सॉल्व करेंगे। और आज हमारा थीम है Air pollution. तो Air pollution आपको पता है Air pollution क्या है। जब हवा पोल्यूटेड हो जाती है, दूषित हो जाती है, तो उसे हम एयर, Air pollution कहते हैं। देखिए टास्क वन में क्या करना है, write good for the things that is good for our lungs and bad for the things that is bad for our lungs in given box. आपको क्या करना है, जो नीचे बॉक्स दिए गए हैं, जो चीज़ें हमारे लंग्स के लिए, हमारे फेफड़ों के लिए अच्छी है उनके आगे गुड लिखना है और जो बैड है उनके आगे बैड लिखना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप क्या देख रहे हो, पहली आपकी पिक्चर में क्या देख रहे हैं आप, धुआं उठ रहा है, कितना धुआं और कितना आप देख रहे हो कितना काला धुआं है, तो ये कैसा होगा, ये बैड होगा, तो हमने बी ए डी बैड लिख दिया है। यहाँ पर देख ग्रीनरी है, इसमें ये हमारे लंग्स के लिए कैसी होगी, गुड होगी। ये भी देखो Air pollution, Air pollution वाला धुएं से आग लगी हुई है यहाँ पर, ये भी बैड। ये प्लांट रखा हुआ है तो ये गुड। और देखिए गाड़ियों से धुआं निकल रहा है, ये बैड। तो इस तरह से हमारा फर्स्ट टास्क कंप्लीट होता है। हमें गुड और बैड लिखना है, दो हमारे गुड हैं और बाकी तीनों बैड हैं। अब देखिए read the report by W H O and answer the question given below. आपको W H O World Health Organization, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है जो संसार में, संसार के सारे, सारे मतलब हेल्थ, सारे एनवायरनमेंट डिटेल्स को देती है, चाहे वो कहीं की भी हो। इसका ये पूरी संगठन है जो कई देशों को मिलकर संगठन बनाया गया है। तो आप इसकी रिपोर्ट के अकॉर्डिंग आपको नीचे पहले इसे पढ़ना है और फिर नीचे दिए गए क्वेश्चन का आंसर देना है। नीचे क्वेश्चन देखिए, पहले पढ़ेंगे। Air pollution kills the estimate seven million people world wide every year. W H O report कहती है कि Air pollution से लगभग सात मिलियन लोग हर साल मरते हैं। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन यानी कि W H O data show that nine out of ten people breathe air that exceed WHO guideline limits containing high level of pollutant. लगभग दस में से नौ लोग ऐसी हवा में सांस लेते हैं जिसे डब्ल्यू एच ओ ने एक ऐसी मतलब, मतलब ऐसी हवा, आ, सब, मतलब एक ऐसी हवा बता रखा है जो हाई लेवल जिसमें पोल्यूटेंट होते हैं, यानी कि डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग नौ में से दस में से नौ लोग ऐसी हवा में सांस लेते हैं जिसमें एक बहुत बड़ी मात्रा में प्रदूषक तत्व होते हैं। Human activities that are major source of the outdoor air pollution include. कुछ ह्यूमन एक्टिविटी भी ऐसी हैं जिनसे घर के बाहर Air pollution होता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्या है, fuel combustion from the motor vehicle, car and heavy duty vehicle, जो गाड़ियों से धुआं निकलता है उसके कारण Air pollution होता है। दूसरा है हीट एंड पावर जनरेशन, जो हीट और पावर जनरेट होती है, देखिए ऑयल, तेल से, को, कोयल, जो कोयलों से या प्लांट्स या कोई भी जलाते हैं जिन चीज़ों को, उनसे जो फैक्ट्रीज़ में कहीं भी ये चीज़ें जलती हैं उनसे जो धुआं निकलता है वो भी हवा को प्रदूषित करता है। इंडस्ट्रियल फैसिलिटीज़, जो देखिए जैसे manufacturing factories, mines and oil refineries, जो देखिए जहाँ ऑयल निकलता है, जहाँ कोई फैक्ट्री होती है उनसे जो निकलने वाला जो धुआं है या उनसे निकलने वाले जो भी इंग्रेडिएंट्स हैं वो भी हवा, हवा को पोल्यूटेंट करते हैं, उसे पोल्यूट करते हैं। Municipal and agriculture waste site and waste burning, देखिए जो एमसीडी द्वारा, एग्रीकल्चर द्वारा जो भी उन साइट पर जहाँ ये एमसीडी वाले कूड़ा ले जाकर डालते हैं उसे जलाते हैं, या फिर किसान अपने खेतों में जो आग लगाते हैं, जो वेस्ट जो होता है उनका फसल का, उसको जलाने से भी हवा प्रदूषित होती है। Residential cooking, heating and lighting with the pollutant fuels, जो हाँ हम रहते हैं वहाँ पर जो खाना बनता है, हीट होती है, लाइटिंग, इन सबसे भी पोल्यूटेंट होती है। जो ये फ्यूल जो हम यूज़ करते हैं खाना बनाने के लिए, कुछ और कामों के लिए, जलाने के लिए, पेट्रोल के, तो ये सब भी हवा को प्रदूषित करते हैं। तो ये जो रिपोर्ट है ये डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट है, देखिए आपका सारा है ये। अब हमें क्वेश्चन आंसर करना है इस रिपोर्ट के according. What question number one है, what are the major source of air pollution in Delhi. तो सबसे पहले जो मेजर सोर्स है हमारा ये है, मैं आपको बता दूं जो क्वेश्चन नंबर ऑप्शन वन है fuel combusting from motor vehicle, ये आपको लिखना है आपके पहले वाले आंसर में, पहले का आंसर है ये, आप इसको लिख देंगे। और सबसे मेन जो है हमारा, बाकी सबसे देखिए इससे भी होता है, सेकंड वाले से इंडस्ट्रियल फैसिलिटीज से भी होता है, लेकिन मेन जो है मेजर सोर्स वो यही है। तो आप इसको यहाँ पर लिख देंगे fuel, F U E L, combusting, ऊपर लिखा हुआ है combustion from motor vehicle. ये हो गया आपका, मैंने आपको बता दिया है। सेकंड है how many people die every year due to air pollution. तो कितने लोग दिखाए बताए थे हम, सेवन मिलियन। तो हमें क्या लिखना है पर, S E V E N seven M I double L I O N seven million. Write the full form of W H O. देखो यहाँ पर दिखाई गई है डब्ल्यू एच ओ की फुल फॉर्म, ये दूसरे का है और ये थर्ड का है। क्या है, वर्ड, डब्ल्यू से वर्ल्ड, हेल्थ, एच से health, organisation O R G A N I Z A T I O N organisation. अब देखिए, अब नेक्स्ट कर लेते हैं हम। अब हमें सी में क्या करना है, fillings the blanks using the hints given below in the box. ये आपको हिंट्स दिए गए हैं और आपको नीचे फिलअप्स फिल करने हैं। फर्स्ट में देखिए, Delhi is facing a big challenge और Air pollution nowadays. जो दिल्ली है आज के समय में बहुत बड़ा चैलेंज है उसके सामने, वो है Air pollution का। So I will not use, इसलिए मैं यूज़ नहीं करूँगी। क्या यूज़ नहीं करूँगी? फायर क्रैकर्स। क्या आएगा फर्स्ट में? फायर क्रैकर्स। तो फर्स्ट का ये वाला हो गया। ऑन दी, ऑन दिस दिवाली, इस दिवाली पर मैं पटाखे यूज़ नहीं करूँगी। F I R E fire, C R A C K E R S, आप यहाँ पर ये लिख लेंगे फायर क्रैकर्स। फर्स्ट का है ये। दूसरा है I will request my parents to adopt dash when they go to their office, car pooling. Second वाले में आएगा, ये फर्स्ट का हो गया, सेकंड का है कार पूलिंग। यहाँ पर आएगा बच्चों, यहाँ सेकंड वाला लिख देना कार पूलिंग। मैं अपने पेरेंट्स से कहना चाहूँगी कि वो कार पूलिंग अडोप्ट करें जब वो ऑफिस जाएं। Every, everyone must switch off the engine of his vehicle when red light is on. इसमें ऑन आ जाएगा, यानी कि थर्ड में ये आएगा। जब रेड लाइट ऑन हो तो अपने जो भी गाड़ी है, अपना जो व्हीकल है, उसका इंजन ऑफ कर दें। फोर्थ है I will plant at least two, देखिए ये आएगा सैपलिंग्स, यहाँ पर ये फोर्थ में आएगा। To make my city clean, neat and clean. तो मैं कम से कम दो प्लांट्स लगाऊंगी जिससे कि मेरा शहर ग्रीन और क्लीन हो जाए। तो ये आज की वर्कशीट आपकी कंप्लीट होती है बच्चों, ये जनरल वर्कशीट थी आपकी। तो आई होप आपको समझ आ गई होगी और आपको समझ भी आ गया होगा कि इस तरह से हमें Air pollution को नहीं करना हो और किस किस का, किस किस तरीके से हम Air pollution को कम कर सकते हैं। तो बच्चों अगर आपको वर्कशीट पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you all.